Hello friends, today we will discuss about oxyacetylene plant. In our last video we have already discussed about gas welding technique. So इस वीडियो में आगे बढ़ते हुए हम लोग गैस वेल्डिंग प्लांट के बारे में समझने की कोशिश करेंगे। इसको समझना आप लोग के लिए बहुत ही इजी है क्योंकि you all know about gas welding and cutting and its equipments and accessories. So इसको समझने में आप लोगों को ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा। If you don't know about accessories and equipments of gas welding and cutting, then आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल को विजिट करें और उस पर गैस वेल्डिंग और गैस वेल्डिंग एसेसरीज और इक्विपमेंट्स के ऑलरेडी वीडियो डाले गए हैं, तो उसको आप लोग पहले देखिए। सो चलिए स्टार्ट करते हैं कि Oxy-Acetylene Plant क्या है। तो दोस्तों Oxy-Acetylene Plant को दो कैटेगरी में क्लासिफाइड किया गया है। It can be classified, it can be classified, classified into two category, category इसको दो कैटेगरी में क्लासिफाइड किया गया है। पहला होता है high pressure, high, high pressure plant, plant या फिर सिस्टम। कहीं कहीं हाई प्रेशर प्लांट लिखा होता है, कहीं कहीं हाई प्रेशर सिस्टम, तो इससे आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है। दूसरा जो होता है लो प्रेशर प्लांट या फिर सिस्टम। तो Oxy-Acetylene Plant या फिर Oxy-Acetylene सिस्टम को दो कैटेगरी में क्लासिफाइड किया गया है। पहले को बोलते हैं हाई प्रेशर सिस्टम, दूसरे को बोलते हैं लो प्रेशर सिस्टम या फिर लो प्रेशर प्लांट। दोस्तों ये जो आप लोग देख रहे हैं कि इसको दो भागों में जो वर्गीकृत किया गया है वो किस चीज के आधार पर किया गया है, इससे आप लोगों को समझ में आ रहा होगा, क्योंकि इसमें नाम में ही लिखा हुआ है हाई प्रेशर लो प्रेशर, यानी कि ये गैस के प्रेशर के ऊपर इसको कैटेगरी, गैस के प्रेशर के आधार पे इसको क्लासिफाइड किया गया है। अब किस गैस के प्रेशर के आधार पे इसको क्लासिफाइड किया गया है यहाँ पे क्लियर नहीं है दोस्तों। तो मैं बता दूं, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि Oxy-Acetylene जो गैस वेल्डिंग होता है या फिर कटिंग होता है उसमें दो टाइप के गैस यूज होता है। पहला जो गैस होता है वो फ्यूल गैस होता है, दूसरा जो होता है वो supporter of combustion gas use होता है। तो इसमें जो ये हाई प्रेशर या फिर लो प्रेशर की जो बात किया जा रहा है वो एसिटिलीन प्रेशर के ऊपर बात किया जा रहा है। तो ये जो हमारा ये एसिड Oxy-Acetylene Plant का जो आ, जो क्लासीफाई किया गया है वो एसिटिलीन के प्रेशर के आधार पे क्लासीफाइड किया गया है दोस्तों, ऑक्सीजन के प्रेशर के ऊपर नहीं। यानी कि ये जो सिस्टम है वो आ, आ, केवल और केवल एसिटिलीन प्रेशर रिफर करता है, एसिटिलीन प्रेशर को रिफ्लेक्ट करता है दोस्तों। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि the term the term low pressure and high pressure pressure system in gas welding, in oxyacetylene welding refer only to acetylene pressure, acetylene pressure high और लो, हाई और लो। ये मैंने लिख दिया दोस्तों। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि the term low pressure and high pressure system in oxyacetylene welding refer only to acetylene pressure, only to acetylene pressure high और लो। यानी कि ये जो आप लोगों ने, आप लोगों के सामने जो मैंने हाई प्रेशर सिस्टम या फिर लो प्रेशर सिस्टम मैंने दो कैटेगरी लिखा है, ये केवल और केवल एसिटिलीन प्रेशर को देखते हुए ही इसको कैटेगराइज किया गया है, ऑक्सीजन प्रेशर को यहाँ पे कंसीडर नहीं किया गया है दोस्तों। तो अगर कोई पूछता है कि जो हाई प्रेशर सिस्टम और लो प्रेशर सिस्टम में किस गैस को कंसीडर किया गया है या फिर किस गैस के आधार पे इसको दो भागों में वर्गीकृत किया गया है दोस्तों, तो एसिटिलीन गैस के प्रेशर के आधार पे। अब एसिटिलीन गैस का प्रेशर अगर बहुत ज़्यादा हाई रहता है तो उसको एचपी बोलते हैं और जो लो रहता है तो उसको एलपी बोलते हैं, यानी high pressure system low pressure system दोस्तों। तो ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब मैं आगे बढ़ता हूँ और मैं आप लोगों को एक एक करके हाई प्रेशर प्लांट और लो प्रेशर प्लांट के बारे में मैं बताऊंगा। फिलहाल इस वीडियो में मैं आप लोगों को केवल और केवल हाई प्रेशर प्लांट के ही बारे में बताऊंगा दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हाई प्रेशर प्लांट। दोस्तों यहाँ पे मैंने हाई प्रेशर प्लांट लिख रखा है और ये हाई प्रेशर प्लांट का डायग्राम है दोस्तों। तो आप लोग देख पा रहे होंगे हाई प्रेशर प्लांट का जो डायग्राम है वो नॉर्मल सा डायग्राम है जो आप लोग पहले ऑक्सी एसिटिलीन गैस वेल्डिंग और गैस कटिंग में देखे होंगे। इसी तरह का डायग्राम आप लोग गैस वेल्डिंग या फिर गैस कटिंग में देखते हैं। इसी तरह से कि दो सिलेंडर होता है, एक सिलेंडर एसिटिलीन के लिए और एक सिलेंडर ऑक्सीजन के लिए, और उसके साथ प्रेशर रेगुलेटर लगा होता है। प्रेशर रेगुलेटर के साथ ब्लो पाइप जो लगा रहता है, ऑक्सीजन के लिए अलग, एसिटिलीन के लिए अलग, ये सब लगा हुआ है। उसके बाद ये टॉर्च है, वेल्डिंग टॉर्च है। तो ये नॉर्मली आप लोग देखे होंगे, पहले आप लोगों को पढ़ाया गया है। तो ये हाई प्रेशर जो ऑक्सी एसिटिलीन प्लांट है या फिर हाई प्रेशर सिस्टम है, ये नॉर्मल गैस वेल्डिंग है, Oxy-Acetylene गैस वेल्डिंग है या फिर गैस कटिंग है, जो आप लोग लैब में देखे हैं, है ना। तो इसमें मैं लिख देता हूं जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इसमें जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो ये है कि पहला जो पॉइंट है वो this plant use uses acetylene under high pressure. Pressure high pressure कितना होता है? पंद्रह केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर। आप लोगों को पता होगा कि पंद्रह केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर में के प्रेशर पे एसिटिलीन सिलेंडर में एसिटिलीन को स्टोर किया जाता है। तो ये मान लीजिए एसिटिलीन सिलेंडर है, एसिटिलीन, एसिटिलीन सिलेंडर, तो इसके अंदर एसिटिलीन भरा हुआ है, तो उसका प्रेशर कितना है? एसिटिलीन का जो प्रेशर है वो पंद्रह केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर है। ये तो कह रहा है कि हाई प्रेशर सिस्टम में जो, अ, एसिटिलीन का प्रेशर यूज होता है वो पंद्रह केजी पर सेंटीमीटर यूज होता है। पहला तो पॉइंट ये हो गया। अब दूसरा पॉइंट क्या हुआ? दूसरा पॉइंट होता है कि dissolved acetylene is dissolved acetylene is commonly used source, source in this system. इस सिस्टम में डिजॉल्व एसिटिलीन ही कॉमनली यूज होता है। अब डिजॉल्व एसिटिलीन क्या होता है? डिजॉल्व एसिटिलीन को डीए बोलते हैं, D for dissolve, A for acetylene, तो इसको डीए बोलेंगे। तो अब डीए क्या होता है? डीए, तो डीए होता है दोस्तों कि ऐसा जब हम लोग, अ, एसिटिलीन गैस को, अ, सिलेंडर में भर देते हैं, acetylene gas in cylinder, acetylene gas in cylinder is called DA, है ना, डिजोल्व एसिटिलीन। यानी कि जब एसिटिलीन गैस को हम लोग सिलेंडर में स्टोर कर देते हैं या सिलेंडर में भर देते हैं तो उस प्रकार के गैस को डिजोल्व एसिटिलीन बोलते हैं, और उस टाइप के सिलेंडर को डिजोल्व एसिटिलीन सिलेंडर बोलते हैं। इसको डीए सिलेंडर बोलेंगे, डीए सिलेंडर, है ना, डिजोल्व एसिटिलीन सिलेंडर इसको बोलेंगे। तो ये होता है। तो इस टाइप, इस वाले में हाई प्रेशर में हम लोग डिजोल्व एसिटिलीन सिलेंडर का यूज करते हैं दोस्तों। बाकी सब कॉमन है, बाकी सब जो जनरली आप लोग जानते हैं वहीं इस, इस, इस सिस्टम में भी वही इक्विपमेंट्स और एसेसरीज लगा हुआ है। इसमें भी आपको प्रेशर रेगुलेटर लगा हुआ है, ब्लो पाइप है, इसमें भी आपको, अ, होज पाइप है, जुबली क्लैंप है, सब सिस्टम, सब जितने भी, जितना भी आप लोग इक्विपमेंट्स और एसेसरीज पढ़े हैं वो सारा इसमें लगा हुआ है दोस्तों, सब कॉमन है। तो इसमें बस यही है कि इसमें जो हमारा प्रेशर है उसको ध्यान रखा जाता है। एक चीज़ और है कि इस सिस्टम में एक नया चीज़ है कि इंजेक्टर और नॉन इंजेक्टर टाइप के, अ, ब्लो पाइप का यूज किया जाता है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, तो यहाँ पे इंजेक्टर और नॉन इंजेक्टर टाइप दोनों टाइप के हम लोग, अ, ब्लो पाइप का यूज कर सकते हैं दोस्तों। So high pressure Oxy-Acetylene Plant ये होता है। अब इसके हम लोग एडवांटेजेस के बारे में पढ़ लेते हैं कि एडवांटेजेस क्या होता है दोस्तों। ये पहला पॉइंट है safe working and less chances of accident. इसका मतलब ये हुआ कि हाई प्रेशर जो Oxy-Acetylene Plant होता है इसमें हम लोग, अ, सेफ वर्किंग होता है इसमें, और जो एक्सीडेंट का चांसेस होता है वो बहुत ही कम होता है। कम क्यों होता है दोस्तों? आप लोग पता है कि गैस वेल्डिंग जब हम लोग करते हैं तो उसमें, अम, सेफ्टी डिवाइस लगा होता है। उस सेफ्टी डिवाइस का नाम है फ्लैशबैक एरिस्टर। ये सिलेंडर, अ, साइड में भी लगा होता है और, अ, ब्लो पाइप साइड में भी लगा होता है, तो ये दोनों तरफ लगा होता है। इस वजह से क्या होता है कि एक्सीडेंट का चांस कम होता है, क्योंकि अगर फ्लैशबैक एरिस्टर हम लोग लगा के अपने सिस्टम में रखते हैं या फिर अपने सेटअप में, गैस वेल्डिंग के सेटअप में रखते हैं, तो वो क्या करता है कि वो हमें फ्लैशबैक से बचाता है। So because of this reason this system is, um, this system provide safe working and less chances of accident, क्योंकि हम लोग फ्लैशबैक एरिस्टर यूज करते हैं इस सिस्टम में। दूसरा पॉइंट है accurate and easy pressure adjustment. So now in this system we have, um, we have adjust a pressure, both pressure acetylene as well as oxygen, uh, in accurate and easy manner. So क्योंकि यहाँ पे हमारे पास क्या होता है कि हम लोग इसमें, uh, इसको सेट करने के लिए टॉप में हम लोग लगा के रखते हैं प्रेशर रेगुलेटर। ये है प्रेशर रेगुलेटर। तो with the help of pressure regulator we can adjust the working pressure, है ना। वर्किंग प्रेशर को हम लोग एडजस्ट कर सकते हैं किनसे, इजी से और एक्यूरेट, जितना हम लोग चाहते हैं उतने एक्यूरेसी में हम लोग आराम से इसको क्या कर सकते हैं कि कंट्रोल कर सकते हैं या फिर एडजस्ट कर सकते हैं। तो प्रेशर, प्रेशर रेगुलेटर इसमें लगा होता है, तो प्रेशर रेगुलेटर की की सहायता से हम लोग इसमें प्रेशर का एडजस्टमेंट बहुत ईजी और एक्यूरेट कर पाते हैं दोस्तों। थर्ड थर्ड पॉइंट है मोर वर्किंग एफिशिएंसी। अब because of this all thing, यानी कि ये सेफ वर्किंग भी प्रोवाइड कराता है, एक्सीडेंट का चांसेस भी नहीं होता है, एक्यूरेट और इजी प्रेशर एडजस्टमेंट भी होता है। तो इन सब कारणों की वजह से क्या होता है कि इस वेल्डिंग सिस्टम का एफिशिएंसी अपने आप बढ़ जाता है, क्योंकि यहाँ पे हमारा टाइम बचता है, टाइम वेस्टेज नहीं होता है। अगर मान लीजिए कि हम लोग जो प्रेशर सेट कर रहे हैं वो इजी वे में नहीं हो पा रहा है, थोड़ा सा डिफिकल्ट है सेट करने में, तो वहाँ पे टाइम का वेस्टेज होता है। मान लीजिए वहाँ पे एक्यूरेट नहीं प्रेशर एडजस्ट हो पा रहा है, अब मैं सेट कर रहा हूँ दो बार और दो बार सेट, दो बार सेट करने के लिए हमें ज़्यादा टाइम लग रहा है, वो दो बार सेट नहीं हो पा रहा है या तीन बार नहीं सेट हो पा रहा है, तो उस स्थिति में टाइम का ज़्यादा टाइम कंज्यूम होता है, तो वर्किंग एफिशिएंसी घटता है। लेकिन इस सिस्टम में क्या होता है कि एडजस्टमेंट बहुत जल्दी और एक्यूरेट होता है। Because of this reason this system provides more working efficiency दोस्तों। सो नेक्स्ट जो है आगे, this is a portable system. अब आप लोग पता है कि इन दिस प्लांट और in this system we used cylinder to store different types of fuel gas and supporter of combustion gas. तो जब हम लोग स्टोर जब हम लोग गैसेस को स्टोर करने के लिए सिलेंडर यूज करते हैं, तो इसको आसानी से हम लोग क्या कर सकते हैं कि सिलेंडर ट्रॉली में स्टोर करके या फिर सिलेंडर ट्रॉली में रख करके इसको हम लोग one place to another place move करा करके वेल्डिंग कर सकते हैं। तो इसी वजह से क्या होता है, this system is portable system, क्योंकि इसे हम लोग सिलेंडर ट्रॉली की सहायता से आसानी से एक जगह से दूसरे जगह ले जा सकते हैं और ले जा करके वहां पे हम लोग वेल्डिंग कर सकते हैं। तो इस वजह से ये पोर्टेबल सिस्टम है। Both injector and non injector type blow pipe can be use. एक यहाँ पे एडवांटेजेस है दोस्तों कि इस सिस्टम में, मैं जो पहले भी बताया था, इस सिस्टम में इंजेक्टर टाइप और नॉन इंजेक्टर टाइप दोनों टाइप के ये जो ब्लो पाइप हम लोग यूज कर सकते हैं। दो टाइप के ब्लो पाइप होते हैं, आगे के वीडियो में मैं आप लोग बताऊंगा कि, अ, जो इंजेक्टर टाइप, अ, जो ब्लो पाइप होता है उस, वो कैसा होता है उसके बारे में बताऊंगा, non injector type blow pipe के बारे में बताऊंगा। तो फिलहाल आप लोग ये समझिए कि हाई प्रेशर Oxy-Acetylene Plant में इंजेक्टर टाइप और नॉन इंजेक्टर टाइप दोनों टाइप के ब्लो पाइप को यूज कर सकते हैं दोस्तों। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching this video.